हाँ तो नमस्कार दोस्तों, pm kisan samman nidhi yojana में बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनका नाम pm kisan samman nidhi yojana की रिसीव्ड पोर्टल पेमेंट लिस्ट में आ चुका है। तो उन किसानों का क्या करना होगा और यह लिस्ट क्यों बनाई गई है, इस लिस्ट में अगर नाम है तो उस किसान को क्या पैसा नहीं मिलेगा, इसमें मतलब क्या है इस लिस्ट में नाम आने का, और ये पोर्टल पेमेंट लिस्ट है क्या। तो यहाँ पर आपको इस छोटे से वीडियो में बताऊंगा कि अगर ये रिसीव्ड पोर्टल पेमेंट लिस्ट में अगर किसी किसान का नाम है तो इस किसान को क्या करना पड़ेगा और इस लिस्ट में नाम क्यों आया है। तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि pm kisan yojana में अगर किसी किसान का रिसीव्ड पोर्टल पेमेंट लिस्ट में नाम आ जाता है तो उस किसान को क्या करना होता है, अगर उसको पैसा नहीं मिल पा रहा है तो उसको क्या करना होता है। तो यहाँ पर मैं पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं मेरे मोबाइल में गूगल में आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं pm kisan samman nidhi yojana की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन कर लेता हूँ। इसका लिंक है वो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर गूगल में आने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर आओगे तो इस तरह की वेबसाइट आपके सामने आ जाती है। अब मैं आपको बता देता हूँ, इस वेबसाइट में आने के बाद आप अगर रिसीव्ड पोर्टल पेमेंट लिस्ट देखना चाहते हैं या फिर अगर आप पहले भी देख चुके हैं कि हमारा इसमें नाम है तो आपको क्या करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं रिसीव्ड पोर्टल पेमेंट लिस्ट देखने के लिए नीचे की तरफ आना होगा। यहाँ पर आपको एक डैशबोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है। इस डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर किसान भाई आपको अपने state, district, sub district, village, village डालना होता है। जैसा कि यहाँ पर आप डाल लेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, payment status, Aadhaar authentication status और रजिस्ट्रेशन स्टेटस। यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको नए आवेदन की लिस्ट मिल जाती है, पैसा का लिस्ट मिल जाती है और आधार वेरिफिकेशन वालों की लिस्ट मिल जाती है। तो हमें जो pm kisan yojana का पैसा मिलता है पेमेंट स्टेटस, यहाँ पर आने के बाद आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। रिसीव्ड ऑल पेमेंट यानी सभी किसानों को जिनको पैसा मिल चुका है उन किसानों की लिस्ट एक हो जाती है। रिसीव्ड नोट पेमेंट, जिन किसानों को पैसा नहीं मिला है यानी इनको तो बाहर ही कर दिया गया, इनको पैसा नहीं मिला है। और अब बीच वाली लिस्ट आती है रिसीव्ड पोर्टल पेमेंट लिस्ट। इस लिस्ट में हम जैसे क्लिक करते हैं तो इसमें अगर आपका नाम है तो यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ इस लिस्ट का क्या मतलब है और ये लिस्ट क्यों बनाई गई है, इस लिस्ट में कौन से कौन से किसान हैं, इन किसानों को क्या करना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। यहाँ पर आपको आगे की तरफ दिखा रखा है क्लिक मोर इन्फॉर्मेशन डिटेल। अगर यहाँ पर आप चाहते हैं इस किसान की आगे की पूरी डिटेल लेना तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपका नाम है तो यहाँ पर आप क्लिक करके पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं किसी किसान का भी डाटा दिखा नहीं सकता आपको, क्योंकि ये गाइडलाइन के खिलाफ है।
तो हम किसान भाइयों आपको बता देते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ पर देखना है, यहाँ पर इंस्टॉलमेंट ऑफ नंबर ड्यू और इंस्टॉलमेंट पेड, यहाँ पर जितने भी इंस्टॉलमेंट दिए गए हैं और जितने भी इंस्टॉलमेंट मिलने थे, यानी इस किसान को अभी तक आठ इंस्टॉलमेंट मिलने थे लेकिन अभी सात इंस्टॉलमेंट मिले हैं। इस किसान को आठ इंस्टॉलमेंट मिलने थे लेकिन अभी छः इंस्टॉलमेंट मिले हैं। यह होती है payment received portal payment list, क्योंकि इसमें अगर किसान को जितनी किस्तें मिलनी थी अगर उससे कम मिलती है, यानी किसी कारण से उसका पैसा रुक जाता है या फिर वो कोई भी कोई गलती कर देता है या फिर बैंक बदल लेता है, नाम पता में डिटेल करेक्शन करा लेता है, तो यहाँ पर उसका पैसा अगर पीछे रह जाता है किस्त में, यानी कि पैसा तो मिलना था नौ किस्त का और अभी मिलने हैं छः किस्त, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ किस्त मिलनी थी छः किस्तें मिली हैं, आठ किस्त मिलनी थी छः किस्त मिली हैं, दो किस्त मिली हैं। तो यहाँ पर आप मैं आपको उदाहरण के तौर पर इस किसान की डिटेल दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाता है और यहाँ पर आप पता लगा सकते हैं कि किसान को पैसा क्यों नहीं मिला है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे किसानों के नाम आ जाते हैं, कारण चाहे जो भी हो, बहुत सारे कारण की वजह से पैसा नहीं मिल पाता है, क्योंकि या तो वो बैंक बदल लेता है या फिर वो अपने किसी न किसी कारण से या फिर इनकम टैक्स पे करता हो तो उसका पैसा बंद हो जाता है या फिर उसका ट्रांजेक्शन फेल्ड हो जाता है। किसी न कारण वजह से अगर पैसा रुक जाता है तो उस लिस्ट में नाम आ जाता है। अगर आपका भी इस लिस्ट में नाम है, अगर आप पैसा लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको जो भी रीज़न दिखाया जाता है पैसे रुकने का, पैसा ड्यू रहने का, या फिर आपको अभी पैसा मिलना चालू हो चुका है तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। आपका पैसा अगर एक लिस्ट ड्यू रह जाती है तो कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगर पैसा बंद हो चुका है तो आपको अपने तहसील में ब्लॉक में आपको आधार कार्ड लेकर और पीएम किसान योजना का बेनिफिशियरी स्टेटस दिखाना होगा और आप सुधार करा सकते हैं और आप इस पेमेंट रिसीव्ड पोर्टल लिस्ट आप अपना नाम हटा सकते हैं। तो धन्यवाद किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करना। धन्यवाद किसान भाइयों।